हेलो स्टूडेंट, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel A1Studyfanclub पर। I hope आप लोग अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई लगातार कर रहे होंगे। तो आज हम लोग तीसरी नंबर क्लास करने वाले हैं और दो क्लास हम लोग यूट्यूब पर पढ़ चुके हैं। यदि आप लोगों ने अभी उन वीडियो को नहीं देखा है तो पहले जाकर उन वीडियो को वॉच कर लीजिए, उसके बाद ये क्लास देखिए, बेहतर रूप से समझ में आएगा। तो आइए पढ़ते हैं हम लोग क्लास थर्ड, देखते हैं क्या क्वेश्चन है। आज यहाँ क्वेश्चन के बारे में आप लोगों को बता दें तो आज आप लोगों को Current Affairs के भी क्वेश्चन मिलेंगे, करंट प्लस जीके के क्वेश्चन, दोनों के क्वेश्चन मिक्स मिलेंगे। तो आप लोग ध्यानपूर्वक पढ़ते रहिए और ध्यानपूर्वक समझते रहिएगा। ये सब आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं, क्योंकि ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं, इसलिए आप लोग ध्यानपूर्वक इसे दो बार तीन बार क्लास को ज़रूर ज्वाइन करिएगा। और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को पहले फटाक से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं पहला नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है। पहला ही नंबर क्वेश्चन हमारा इम्पोर्टेंट है, जहाँ पर मैं स्टार मार्क लगा दूँ उसे आप लोग समझ लीजिए कि इम्पोर्टेंट है। तो पहला क्वेश्चन हमारा है क्या, ध्यान दीजिए, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य की सभी आंगनवाड़ियों में बच्चों के पोषण स्तर, स्तर में सुधार करने के लिए दूध और अंडे उपलब्ध कराने हेतु महिला एवं बाल विकास विभाग की एक परियोजना का उद्घाटन किया है? कहाँ की सरकार ने? केरल की सरकार ने। तो आप लोग इसे जरूर ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन Current Affairs का है, आप लोग ध्यान दीजिए कहाँ पर स्टार्ट हुआ है, केरल में। दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या है, दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या है, ये भी इम्पोर्टेंट है। बैक स्टिक, बैक स्टिक शब्द का प्रयोग निम्नलिखित में किस खेल में किया जाता है? क्रीड़ा, क्रीड़ा मतलब होता है खेल, किस खेल में किया जाता है? तो I hope आप लोग समझ में आ रहा होगा किस खेल में किया जाता है, हॉकी में। तो आप लोग यहाँ से याद कर लीजिए, हिंट मैं आप लोगों को बता देता हूँ कैसे। हिंट ध्यान दीजिए, यहाँ पर हिंट है आप लोगों की, हिंट क्या है ध्यान दीजिए। स्टिक, स्टिक मतलब छड़ी होती है, तो जिस खेल में हम लोग छड़ी का प्रयोग करते हैं वह खेल कौन सा है, हॉकी है। तो आप लोग ऐसे भी इसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या है हमारा, तीसरा नंबर क्वेश्चन हमारा है, इम्पोर्टेंट है। जून 2022 में केंद्रीय प्रत्यक्ष बोर्ड के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उस किसे नियुक्त किया गया? नितिन गुप्ता को। किसमें? केंद्रीय प्रत्यक्ष बोर्ड, कर बोर्ड मतलब टैक्स, टैक्स कर मतलब टैक्स, कि किसको अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? नितिन गुप्ता को। चौथा नंबर क्वेश्चन क्या है, ये भी इम्पोर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन, भारत में दूसरे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, भारत में दूसरे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को मनाने के लिए क्या थीम निर्धारित की गई थी? क्या थीम निर्धारित की गई थी? तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या हो जाएगा, इसका आंसर सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए योग। इसकी थीम क्या थी? आप लोगों को पता होगा थीम मतलब क्या होता है, उद्देश्य। तो थीम यहाँ से पता चल गया, इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए योग। आगे बढ़ते हैं, पाँचवें नंबर क्वेश्चन की तरफ ध्यान देते हैं और आप लोग पढ़ते रहिए अच्छे से, ध्यान दीजिए। पांचवा नंबर क्वेश्चन हमारा है क्या, पंजाब में निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार खालसा पंथ के गठन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? खालसा पंथ के उपलक्ष्य में क्या होता है, पंजाब में तीज मनाया जाता है, तीज। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी इम्पोर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? दो अक्टूबर। और दो अक्टूबर को ही गांधी जयंती प्लस लाल बहादुर शास्त्री जयंती भी मनाई जाती है। तो आप लोग इसके साथ साथ इसको भी याद रखिएगा जरूर। सातवां नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित संगीतकारों में से किसने दक्षिण अफ्रीका के बांसुरी वादक वूटर केलरमैन के साथ मिलकर बनाए गए अपने एल्बम विंड्स ऑफ संसार के लिए 2015 में ग्रैमी पुरस्कार जीता? कौन है? रिकी केज। आप ये क्वेश्चन फिर से दोबारा रीड कर लीजिएगा। आठवें नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए क्या है आठवां नंबर क्वेश्चन। आठवां नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भारतीय शास्त्रीय संगीत में सरोद सम्राट के नाम से जाना जाता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सरोद सम्राट के नाम से किसे जाना जाता है? अमजद अली खां। अमजद अली खां। और इनके दो पुत्र हैं, अयान अली खां और ओमान अली खां। तो आप लोग इसे भी याद रख सकते हैं, वो सब भी सरोद के नाम से जुड़े हुए हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देखते हैं नौ नंबर। ये हमारा साइंस का क्वेश्चन आगे ध्यान दीजिए। साइंस का क्वेश्चन क्या है, केमिस्ट्री का बोल सकते हैं इसे। अनबुझा चूना, क्विक लाइम, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, क्विक लाइम का रासायनिक सूत्र क्या है, सी ए ओ। ये केमिस्ट्री का क्वेश्चन आ गया, सी ए ओ साइंस का क्वेश्चन है। आगे दस नंबर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, भारत में वायुदूत एयरलाइन की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यासी में। उन्नीस सौ इक्यासी में भारत में वायुदूत एयरलाइन की स्थापना हुई थी। यदि आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछ ले क्या कि भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी, तो आप लोग क्या बताएंगे? भारत में पहली बार जनगणना हुई थी अठारह सौ बहत्तर में। और किसके शासनकाल में? लॉर्ड मेयो के शासनकाल में। लॉर्ड मेयो के शासनकाल में। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप लोग जरूर मार्क करके रखिएगा। पहली बार जनगणना।
अट्ठारह में किसके शासनकाल में? लॉर्ड मेयो के शासनकाल में। तो ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर, अब्दुल करीम खान हिंदुस्तानी संगीत के किस स्कूल घराने से प्रतिपादक थे? किराना घराना। इनका घराना कौन सा था? किराना घराना। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान दीजिए, कौन सा त्यौहार अगस्त सितंबर के महीने में मनाया जाता है? ओणम। कौन सा त्यौहार? ओणम त्यौहार मनाया जाता है अगस्त और सितंबर के महीने में। अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिए, युवा ओलंपिक, तेरह नंबर क्वेश्चन क्या है? युवा ओलंपिक खेलों के पहले संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया था? तो कहाँ पर किया गया था? सिंगापुर में किया गया था। युवा ओलंपिक खेलों का पहले संस्करण का आयोजन कहाँ गया था? सिंगापुर में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, यहाँ से अगला क्वेश्चन हमारा है युवा ओलंपिक, ये तो हो गया चौदह number question. Question number fourteen, निम्नलिखित में से किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेल परिषद द्वारा आयोजित 2019 के सैन्य विश्व खेलों की मेजबानी की थी? किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेल परिषद द्वारा आयोजित सैन्य विश्व खेलों की मेजबानी की थी? वुहान। कहाँ पर है? चीन में, चीन के वुहान में। आगे ध्यान दीजिए, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है? इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना कहाँ पर स्टार्ट हुई? 2022 किस राज्य में सरकार द्वारा लागू किया गया? किस राज्य में? राजस्थान में। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप लोग जरूर इसे मार्क करके रखिएगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो शहरी रोजगार गारंटी योजना 2022 किस राज्य सरकार द्वारा लागू किया गया था? राजस्थान। तो आज के लिए इतने क्वेश्चन काफ़ी हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आप लोग इसे बार बार रिवीजन करिएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन के आगे से हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। पढ़ते रहिए अच्छे से और मेहनत करते रहिए।